हेलो स्टूडेंट, नाइन्थ क्लास के काव्यखंड में चैप्टर है आपका Megh aaye. काव्यखंड का चैप्टर है Megh aaye, जिसके कवि हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी। इसके मैंने पिछले स्टेंजा करवा दिए थे, आगे कुछ रह गए हैं, वो मैं आज करवाती हूँ, कंप्लीट कीजिए। और आप लोग कॉपी चेक कराइए बच्चों, ठीक है? वर्क कंप्लीट करके नोट्स बनाइए और चेक करवाइए। तो कवि कहते हैं, बूढ़े पीपल ने आगे बढ़कर जुहार की, बरस बाद सुध लीनी, बोली अकुलाई लता ओट हो किवाड़ की, हरसाया ताल पानी परात भर के, Megh aaye बंठन के समर के। कवि कहते हैं, बूढ़े पीपल ने आगे बढ़कर जुहार की, यानी क्या होता है जब कोई घर में मेहमान आता है, घर के बड़े बूढ़े जो होते हैं वो उनके स्वागत के लिए सामने आ जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर किसको कहा गया बड़े बूढ़े के लिए बूढ़ा, यानी सबसे पुराना जो पेड़ है पीपल के पेड़ के लिए कहा है कि जब Megh aaye हैं बंठन के, तो सबसे पहले किसने उनका स्वागत किया? बूढ़े पीपल ने, यानी जो सबसे पुराना पेड़ था पीपल का, उसने आगे बढ़ के जुहार, जुहार का मतलब क्या हुआ? आदर करना, सम्मान करना, मतलब किसी को आदर पूर्वक सम्मान पूर्वक उनको लेना। बरस बाद सुध लीनी, बोली अकुलाई लता ओट हो किवार की। बरस बाद सुध लीनी, सुध का मतलब याद, तो बहुत एक बरस बाद याद आई, मतलब ये कौन बोला? बोली अकुलाई लता ओट हो किवार की। जो लता है, लता किसके लिए? बेल के लिए कहा गया है, जो दरवाजे के पीछे से एक लता यानी बेल को दिखाया गया है, और वो दरवाजे के पीछे से जब हवा चल रही है तो वो पीछे से दरवाजा बंद हो रहा है, खुल रहा है, तो दरवाजे के पीछे से लता मतलब जो बेल है वो बोली बरस बाद सुध लीनी। और यहाँ पर दूसरे भाव में यह कहा जा रहा है कि जैसे कोई स्त्री खड़ी है और वो दरवाजे की ओर होकर, दरवाजे के पीछे से खड़े होकर कह रही है कि बरस बाद सुध लीनी, बड़े मतलब बरस के बाद हमारी याद आई। हरसाया ताल लाया पानी परात भर के, Megh aaye बंठन के तर, बंठन के समर के। हरसाया ताल लाया पानी परात भर के, हरसाया, हरसाया मतलब ये खुशी प्रकट करने वाला, तो खुश हुआ। लाया ताल लाया पानी परात भर के, ऐसा लगा है कि बादलों में जैसे परात भर के क्या आ गया है, पानी आ गया है। Megh aaye बंठन के समर के, इतना सुंदर लग रहा है कि ये Megh aaye हैं बंठन के समर के, बहुत सुंदर महसूस हो रहा है। आकाश में बादल सज संवर कर आए हैं। बूढ़े पीपल ने, बूढ़े जो पेड़ का पीपल का पेड़ है, उसने झुक कर मानो उनको नमस्कार किया। गर्मी से व्याकुल लता किवाड़ के पीछे छिपकर मानो उल्हाने के स्वर में बोली, रे मेघ तुमने तो बरस बाद सुध लीनी, बहुत बरस मतलब तुम तो पूरे बरस एक बरस के बाद आए हो।
गाँव का जो तालाब है, मेघ के आने से खुशी में आनंद मग्न होकर पानी की परात भरकर लाया। यानी बादलों में पानी आया है, जो तालाबों में पानी भरा है तो सब क्या हो गया है? खुशी मग्न हो गए हैं पानी के बरसने के खुशी में कि बादल आए हैं तो पानी बरसात होगी और इस गर्मी से हमको आराम मिल जाएगा। अगला स्टैंजा क्षितिज अटारी गहराई दामनी दमकी, क्षमा करो गांठ खुल गई अब भरम की। बाँध टूटा झरझर मिलन के अशु ढर के, Megh aaye बंठन के समर के। क्षितिज अटारी गहराई दामनी दमकी। क्षितिज क्षितिज का मतलब कहा है मतलब जो हो, जहाँ पर ऐसा लगता है, क्षितिज के लिए कहा गया है, जहाँ धरती और आकाश मिलते प्रतीत होते हैं। जब हम एक स्थान से दूसरे स्थान दूर देखते हैं तो आकाश ऐसा झुका हुआ सा लगता है, ऐसा प्रतीत होता है, मान लो ज़मीन और आसमान दोनों मिल रहे हों, उसको हम क्या कहेंगे? क्षितिज। क्षितिज के लिए कहा गया, अटारी किसे कहा गया? जो पक्की इमारत यानी जो महल है, ऊंचाई के लिए कहा गया है, जो उसकी छत है उसके लिए। गहराई यानी मतलब छा गई हो, दामनी बिजली। तो कभी क्या कहते हैं, क्षितिज अटारी गहराई दामनी दमकी। आकाश में बादल इस तरह संघन होकर छा गए जैसे अतिथि के आगमन पर अटारी पर लोगों का जमघट लग जाता है। बिजली दमक उठी और बादल मतलब क्षमा करो, बादल हमें क्षमा करो, हमारे भ्रम की गांठ खुल गई है। हमें भ्रम था कि तुम नहीं बरसोगे, पर तुम बरस पड़े हो। झरझर की आवाज़ से तुम्हारा प्रेम उमर पड़, उमड़ पड़ा है। धारासार वर्षा के रूप में मिलन के आँसू ढुलक रहे हैं, यानी कि मिलन के आँसू हैं वो निकल पड़े हैं। इस प्रकार वर्षा के बादल सज सवर कर आकाश में छा गए हैं। क्षितिज अटारी गहराई दामनी, ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे ज़मीन आसमान दोनों मिले हो, वहाँ से क्या हो रहा है, वहाँ यानी बिजली तड़क रही है, बिजली चमकने की आवाज़ आ रही है। क्षमा करो गांठ खुल गई अब भ्रम की। जो हमारे अंदर भ्रम था कि तुम मुझे भूल गए हो, तो वो क्या हुआ, उस भ्रम की गांठ अब खुल गई। बाँध टूटा, बाँध टूटा झरझर मिलन के अशु ढर के, यानी बाँध टूटा। यहाँ एक स्त्री के लिए भी वर्णन किया गया है कि बाँध यानी जो मन में दुख था वो क्या हुआ है, वो आँसू के रूप में निकल पड़ा है। झरझर मिलन के आँसू ढरके, यानी कि आँखों से आँसू निकल पड़े। Megh aaye बंठन के समर के, Megh aaye हैं बड़ा बंठन के समर के सजकर आए हैं, ऐसा लग रहा है सारी खुशियाँ मिल गई हैं, सारे दुख खत्म हो गए हैं। आकाश में दूर तक बादलों का जमघट लगा है, अब धारासार बादल, यानी इतनी तेज वर्षा हो रही है ताकि जो धरती है वो पूरी तृप्त हो गई है, चारों ओर ठंडक हो गई है। पानी की बरसात होने से सभी ओर खुशियाँ मनाई जा रही हैं, सभी लोग खुश हो रहे हैं।
और सभी लोग इस खुशी को एक साथ मिलकर मना रहे हैं। इस चैप्टर की व्याख्या करनी है बच्चों, नोट्स बनाइए और नोट्स चेक कराइए आप लोग, सभी व्याख्याएँ पढ़िए। व्याख्याएँ लगभग कंप्लीट हो रही हैं आप लोगों की, आप लोग इन सभी व्याख्याओं को कॉपी में नोट्स में बनाइए और चेक कराइए।